मैं एक बाइस साल की औरत हूँ, मेरा पती रोज मुझे मारता पीटता, परिशान होकर मैं आटो चलाने लगी, एक अंजान आदमी रोज मेरी आटो में बैट कर आफिस आता जाता और हर वक्त मुझे घुर घुर कर देखा करता था, एक रात वहा अपने दो दोस्तों के साथ म मेरी चीक निकल गई, मेरा नाम मोना है, मेरा बाप एक शराबी था और जो भी पैसे कमाता था जुए में उड़ा देता था, उसे जुए की इतनी बुरी लट लगी हुई थी कि धीरे धीरे हमारा जीना दुश्वार होता चला गया, मेरी मा लोगों के घर में सफाई बरतन क काम करती थी, और काम से उन्हें जो भी समान मिलता था, मेरा बाप उसे भी लेकर जुए में लगा दिया करता था, पर एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि घर में एक आदमी आ गया, तब मैं मात्र 18 साल की थी, घर आते ही वो मेरा हाथ पकर लिया और मुझे खिचने लगा, मैं आइकोन, ना जाने मेरा बाप कहा था, तभी शराब के नसे में धूत, मेरा बाप वहाँ पर पहुँच गया, मैं अपने पापा को बोलने लगी कि मुझे बचा लो, इस पर वह आदमी हसने लगा और कहा कि तीरा बाप तुझे जुए में हार गया है, अब तु मेरी है, यह मैं उस आदमी को धक्के मार कर भागने लगी, भागते भागते मैं एक पार्क के पास पहुची, उस आदमी ने अपनी दो गुंडे मेरे पीछे लगा दिया, और उन लोगों ने जबरदस्ती मुझे उठा कर गेश के घर ले आए, जिसने मुझे जुए में जीता था, वह क पले कर एक आटो खरीद लिया, और एक दिन आटो लेकर मैं अपने घर पर चली गई, जहां मेरी मा और पापा रहते थे, मैं अपने मा से मिलकर रोने लगी थी, वहां कुछ दिन गुजार कर मैं एक रात घर पर आ गई थी, एक अंजान आदमी मुझे रस्ते में मिला, वह म मैं उस आदमी के बारे में सोचने लगी थी, और वहां इसलिए क्योंकि किराय के दोस्तों देने के बज़ा, उसने मुझे 500 का नोट दिया था, और कहा था कि चेंज रख लो, आखिर उसने मुझे 300 अधिक क्यों दिये, पर मुझे किसी तरीके से पैसा कमाना था, ताकि मैं मैं आटो का लोन चुका सकूँ, मैंने अपनी बैंक अकाउंट खोल लिया था, और सारे पैसे उसी में जमा करती थी, क्योंकि मुझे पता था, कि मेरा जुआरी पती मेरे साथ मार पीट करके सारे पैसे चीन लेगा, और जुए में हार कर आ जाएगा, मुझे अपने पती से बीच में अक्सर मार पीट होता था, और धालू पिकर वह मुझे बहुत मारता था, मैं बहुत परिशान रहने लगी थी, एक दिन मैं आटो लेकर एक सवारी को उतारने के बाद दुसरा सवारी ढोन रही थी, तभी अचानक उस अजनभी आगमी पर मेरी नजर पढ़ गई, मैं उसके सामने आटो खड़ा कर दी, मुझे लगा शायद वह आटो की तलाश कर रहा है, वह मेरी आटो पर बैट गया और अपने आफिस में जाकर आटो से उतर गया, मुझे पैसे दे कर कहा 6 बजे आ जाना, मुझे घर ड्रॉप कर देना, मैं काफी खुश हो गई थी, जाने हमारे बीच में क्या कनेक्शन है, हो सकता है, मैं अपने घर में काफी परिशान हूँ, जिस बज़ा से मैं अपने आपको रोक नहीं पाती थी, और उसकी ओर देखती रहती थी, उसने मुझे पक्के काम पर लगा दिया था, और कहा था कि तोम रोज मुझे आफिस छो और मैं यहां फिल कर रही हूँ, अब मैं रोज उसके घर पहुंच जाया करती थी, ठीक 9 बजे वहां रोज मेरे आटो में बैट जाता, आधे केंटे के रास्ते में मेरी तरफ देखता ही रहता था, मुझे कभी कभी डर तो लगता था, लेकिन कभी कभी मुझे वहां आदम पुलिस मेरे पास भी पहुचे, क्योंकि पुलिस पर मुझे विस्वास नहीं, मेरी जिंदेगी का एक इतना बड़ा रहस्य जो मैं दुनिया से चुपा रखी थी, मैं पुलिस के चकर में नहीं पढ़ना चाती थी, रात को मेरा पती कमरे में आया, और मेरे उपर भूखी शेर की तरह तूट परा, लेकिन अपनी जरूरत पूरी होने के बाद ही, बहा मेरे उपर हाथ उठाने लगा, कब तक मैं अपने पती का अत्याचार बर्दास करूँ, आज मैं भी उसे दो थपर लगा दिया, अब मैं 22 साल की हो चुकी हूँ, और पिछले 4 साल से उसका अत् आटो के पास पहुंची, तो जल्दी से आटो लेकर उस आदमी के घर तक पहुंच गई, मैं काफी डड़ी और घबराई हुई थी, उस आदमी ने मेरा धर भाप लिया, और कहा क्या बात है, मैंने कहा मुझे लगा कि कोई मेरा पीछा कर रहा है, वह आदमी बहुत हैरत भर निगाहों से मेरी तरफ देखने लगा, तो मैंने उसे कहा मेरा पती को नहीं पता कि मैं आटो चलाती हूँ, मैं अपने माईकी के सामने अपना आटो खड़ा करती हूँ, क्योंकि अगर मेरे पती को पता चल गया कि मेरे पास आटो है, तो मुझे डर है कि वह उसे भी कर देगा वहां आदमी बोला तुम्हारे पास अभी भी वक्त है पुलिस को सारी बाते बता दो पर मैं जुर्म शेते ही जा रही थी फिर उसने एक ऐसा सवाल पूछा जिसे सुनकर मेरे पैरो तले से जमीन निकल गई उसने कहा तुम्हारा बाप भी तो जुवारी है ना तु वहां आदमी इंतजार करता रहा अपने सवाल के जवाब का जिसे देने में भी मुझे डर लग रहा था मैं बुड़ी तरीके से कापने लगी थी तभी उसने अचानक अपना हाथ मेरे कंधे पर रख दिया और कहा क्या बात है अपना बाप का नाम सुनते ही तुम घबरा र काफी दिनों से वह घड़ पर नहीं आता है उसने कहा तुम्हारा बाप लापता है क्या उसके सवाल का जवाब देने में मेरी सासे रूख रही थी और मुझे उस आदमी पर शक होने लगा था आखीर वह यह सब कुछ क्यों जानना चाहता है और मुझ से चाहता क्या है वह शराबी और जुवारी है शायद अपने आपको भी बेच दिया हो जैसे मुझे बेचा था पुलिस अपना किमती वक्त बरबात करके मेरे बाप को क्यों ढूंडेगी जो बस इस देश के लिए एक बोज है और मुझे अपने घर किसी तरीके से चलाना है क्योंकि मेरा पती जो भी कमाता है शराब और जुवे में उड़ा देता है मेरी कमाई से ही घर चलता है और मैं आटो का लोन भी वापस करती हूं उस आदमी को छोर कर ना जाने क्यों मुझे बहुत ज्यादा डर लगने लगा था क्योंकि कोई आदमी मेरा पीछा कर रहा था अगर वह मेरा पत पिटी के टाइम मैं उस आदमी को लेने गई तो फिर से वह आदमी मेरी तरफ घुर घुर कर देख रहा था ऐसा लग रहा था कि उसके मन में सैकरो सवाल है पर मैं उससे बात नहीं करना चाती थी मुझे उस आदमी पर शक हो रहा था कि आखिर कौन है यह और क्या काम करता ह मैंने फैसला कर लिया था कि मैं पता लगा कर रहूंगी जब मैं आटो को अच्छे से लॉक करके घर पहुंची तो मेरा पती मेरे पास आया उसके हाथ में डंडा था मैं काफी डर गई कि आखिर डंडा लेकर मेरे पास क्यों आया है और वो मुझे मारने लगा बहुत ही जो जा रही थी आखिर गुस्से में मैं उठी और अपने पती को एक जोड से धका मारा मैं दर्ध से कराने लगी थी मेरे पूरे बदन में दर्ध होने लगा था तभी मैं अपने माई के गई और आटो को लेकर आई रात को 11 बज रहे थे मैंने कुछ समान आटो की डिक्की में डाल दिया था और आटो लेकर निकल पड़ी लेकिन जैसे ही मैं आधी रास्ते में पहुंची तो मेरे पैरोतले से जमीन निकल गई वही अंजनबी आदमी जिसका नाम मुझे नहीं मालूम था जो मेरा रेगुलर कस्टमर था वह मुझे इशारा करके आटो रोकने को कह रह मैं तुम्हें तीन हजार रुपे दूंगा तुम मुझे वहां पहुचा दो मुझे पैसो की सक जरूरत थी इसलिए मैंने उन तीनों को आटो के पीछे बैठा लिया तभी उसने पूछा कि आटो की डिक्की में क्या है उसका सवाल सुनकर मैं काफी डर गई थी मैंने कहा उसके अलाबा और कोई चारा भी नहीं था उस आदमी ने पूछा इतनी रात को आटो क्यों चला रही हो मैंने कहा मुझे पैसो की सक जरूरत है आटो की EMI देनी है अचानक ही बीच में उस आदमी ने आटो रोकने को कहा उसका एक साथी उतर कर कुछ सामान लेने चला गया वह आदमी भी उतर कर मेरे पास आ गया मैं उस आदमी से अपना चहरा छुपाने लगी थी उसने कहा तुम्हारे पती ने बुरे तरीके से तुम्हें मारा है मेरी आखों में आसु आ गये थे और मैं कापने लगी थी अचानक उसने मेरा हाथ पकर लिया और मेरा चोट देख मेरे पूरा बदन घायल था उसने कहा अभी भी वक्त है पुलिस टेशन में जाकर कंप्लेंट कर दो मैंने कुछ भी नहीं कहा तो उसने कहा घर से भाग रही हो क्या मैं मुस्कुराने लगी सोची मुझे पता है कि आप मेरी जिंदगी पूरे तरीके से बरबाद हो चुकी है और सारे दर्वाजे बंध हो चुके हैं उसका आदमी एक शराब की बोतल लेकर आया वह तीनों काफी खुश नजर आ रहे थे मुझे लगा शायद जहां जा रहे हों वहां पार्टी करेंगे जब चलते चलते हम सहट से बाहर निकल गए तो एकदम सुनसान इलाका आ गया अ जरूर वह मुझे पर बुरी नजर रखता है मैं आटो रुक कर पूछा क्या बात है यह इलाका काफी सुनसान है और यहां रुकना खत्रे से खाली नहीं है पर उसने मुझे से जो कहा उसे सुनकर मैं चौक उठी थी कहा तुम तो खत्रों के खिलारी हो तुम्हें किस से डर है वह तिनों सुनसान इलाके में शराब पीने लगे उस आदमी ने एक गिलास शराब मुझे भी पकरा दी मैं आज काफी परिशान और घबराई हुई और दर्द में थी तो मैं भी उन लोगों के साथ शराब पीने लगी मैं शराब में अपने सारे घम भूल जाना चाती थ मैं उन तीनों की बाहों में अपना सब दर्द भूल जाना चाती थी ना जाने मैं क्या सोचने लगी थी लेकिन शराब पीने के बाद उन तीनों ने मेरे साथ कुछ ऐसा किया कि मैं थर थर कापने लगी थी मेरी हालत बहुत खराब हो गई थी मेरी सासे हलक पर अटक गई थ मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि मेरे साथ यह सब कुछ पर नशे में सब कुछ अच्छा लगने लगा था। मैं अपना डर और गम भोलने लगी थी और मैं अपना होश पुरी तरीके से खो बैटी थी। जब सुबह हुई तो मेरी आखे खुली। मैं एक घर पर थी और वह अजनबी आदमी मेरे सामने बैठा हुआ था। मैं डर के मारे अचानक से उट गई और रात को मेरे साथ जो जो कुछ हुआ वह मैं सोचने लगी थी। अपनी जिन्दगी को सुधारने के लिए मैंने जो भी गलत कदम लिये थे उस अंजान आदमी को सब कुछ मालू था शायद उस दिन वह मेरी मा को मार ही डालता अगर मैं चाकू अपने बाप के सीने के आड़ पार नहीं कर दिया होता। जब मेरा बाप मर कर नीचे पड़ा हुआ था तो मेरी मार ने राहत की सांस ली थी और मुझे अपनी बाहों में लेकर कहा था कि तुने मेरी जान रात को मैंने अपने बाप की लाश आटो में डालकर समुन्दर में बहा दिया था और कल रात फिर से वही सब कुछ हुआ और जैसे ही मेरी पती को पता चला की मेरे पास आटो है वो मुझे जानवरों की तरह मारने लगा था शायद वो मुझे मार ही डालता अगर मैं उसकी उपर जवाबी हमला ना किया होता और उसे नहीं मार डाला होता पर मैं इसके बाद काफी घबरा गई थी और उसकी लाश को ठिकाने लगाने के लिए अपने आटो के पीछे छिपा लिया था एक बड़े कंबल से लपेट कर इससे पहले कि मैं उसके लाश को ठिकाने लगाती वह तिनों अंजान आदमी मुझसे लिफ्ट मांग लिये थे और इसी वज़े से मैं डर रही थी कि लाश को ठिकाने कैसे लगाऊं वह अंजान आदमी जो मुझे रोच लिफ्ट मांगा करता वह एक पुलिस वाला निकला और उसे मेरे कर्थूत के बारे में सब कुछ पता चल चुका था उसे यह भी पता लग गया था कि मैं बस अपनी और अपनी मा के जान बचाने के लिए अपने पापा और पती की जान ली थी क्योंकि जंगल में रहकर जीना है तो लड़कर ही जीन और उसके बदले उन तीनों ने मुझे जो मांगा था मुझे उन्हें देना पड़ा था वह पुलिस वाला मुझे अपने साथ ले आया था मुझे अपने घर पर पनाह दिया था अब रोज मेरे साथ संबन बनाता था पर मेरे उपर कभी भी हाथ नहीं उठाता था और मैं आ ये साथ कभी भी कोई जुर्म नहीं हुआ था बस मैं वह रात कभी नहीं भूल पाई जब वह तीनों मिलकर बाकी दोनों भी पुलिस का आदमी था और अपनी जान बचाने की कीमत थी जो मैंने उस रात चुकाई थी वरना वह लोग मेरे खिलाब केज बना देते और मैं अपन अगर ये कहनी आपको पसंद आई हो तो हमारे चैलन को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को प्रेस करें थैंक यू